नमस्कार साथियों, जय हिंद। राजस्थान में वर्तमान में कौन क्या Rajasthan current affairs 2019-20 आप देख रहे हैं study exam academy YouTube channel. तो दोस्तों, हम आपके लिए राजस्थान करंट अफेयर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का समावेश लेके आए हैं, इसलिए चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि परीक्षा में सभी को इसका फायदा मिल सके। तो चलो चलते हैं प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न आपके सामने, राजस्थान के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? 6 अक्टूबर 2019 को राजस्थान के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? ऑप्शन आपके सामने, रविंद्र भट्ट, अरविंद बोबड़े, इंद्रजीत मोहंती, कलराज मिश्रा। तो इसका राइट आंसर होगा इंद्रजीत मोहंती। बात करते हैं रविंद्र भट्ट की, ये इनसे पहले मुख्य न्यायाधीश थे। शरद अरविंद बोबड़े ये सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं और कलराज मिश्रा ये राजस्थान के राज्यपाल हैं। बात करते हैं इंद्रजीत मोहंती की, तो ये राजस्थान के सैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। इनको शपथ दिलाई थी राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्रा ने। और राजस्थान उच्च न्यायालय में 25 न्यायाधीश के पद स्वीकृत है। चलो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? अशोक गहलोत, प्रेम सिंह मेहरा, सुनील भार्गव, गोविंद डोटासरा। तो इसका राइट आंसर आपके सामने है, राजस्थान के मुख्य निर्वाचन आयुक्त है प्रेम सिंह मेहरा। बात करते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त की, तो मुख्य निर्वाचन जो आयुक्त है इनकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है और इनका कार्यकाल 5 वर्ष का होता है या 65 वर्ष की आयु तक। आगे देखते हैं, राजस्थान में मुख्य चुनाव अधिवक्ता कौन है? आनंद कुमार, कल्याण सिंह, सचिन पायलट और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ए आनंद कुमार। बात करते हैं कल्याण सिंह की, तो कल्याण सिंह पूर्व राजस्थान के राज्यपाल थे।
यानी जो अभी वर्तमान में कलराज मिश्रा है, इनसे पहले राजस्थान के राज्यपाल कल्याण सिंह थे। और बात करते हैं सचिन पायलट की, तो सचिन पायलट वर्तमान में राजस्थान के उप मुख्यमंत्री है। और बात करते हैं मुख्यमंत्री की, तो राजस्थान के वर्तमान में मुख्यमंत्री है श्री अशोक गहलोत, जो कि तीसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं। अगला प्रश्न, जवाहर कला केंद्र जयपुर के महानिदेशक कौन है? जवाहर कला केंद्र जयपुर में स्थित है, जिसके महानिदेशक पूछा गया है पूजा चौधरी, किरण कुमार, अजय सिंह, किरण सोनी। इसका राइट आंसर है किरण सोनी। बात करते हैं जवाहर कला केंद्र जयपुर की, तो इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और इसके वास्तुकार थे चार्ल्स कोरिया। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। वर्तमान में राजस्थान के शिक्षा मंत्री कौन है? गोविंद डोटासरा, सीपी जोशी, कलराज मिश्रा, गजेंद्र सिंह। तो इसका राइट आंसर आपके सामने है ए, राजस्थान में जो वर्तमान में शिक्षा मंत्री है वो है गोविंद डोटासरा। दोस्तों, हम आपको बता देते हैं कि करंट करंट अफेयर्स निश्चित नहीं है कि आपका आने वाला जो एग्जाम है उसके 2020 का आए या 2019 का, इसीलिए हम सभी महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बता रहे हैं, क्योंकि आपने फर्स्ट ग्रेड का जो भी हाल ही में एग्जाम हुआ था उसका पेपर उठा के देखना और आपको पता होगा, इनसे पूछ लेना कि जो करंट अफेयर्स है वो 2017 और 18 का आया था। इसलिए हम सभी महत्वपूर्ण प्रश्न आपको करवा रहे हैं। अगला प्रश्न है, राजस्थान के कृषि मंत्री कौन है? राजस्थान के वर्तमान में कृषि मंत्री कौन है? रमेश मीणा, भूपेंद्र सिंह, लालचंद कटारिया, कलराज मिश्रा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? वर्तमान में राजस्थान के कृषि मंत्री है लालचंद कटारिया। इसका राइट आंसर होगा सी। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान के मुख्य सचिव कौन है? देवेंद्र भूषण गुप्ता, राधाकृष्णन, नौतमल जोशी, भंवरलाल मेघवाल। राजस्थान के मुख्य सचिव, बात आती है मुख्य सचिव की, तो मुख्य सचिव होता है प्रशासन का जो मुख्य अधिकारी है वो मुख्य सचिव होता है। राजस्थान के प्रथम मुख्य सचिव थे श्री के राधाकृष्णन।
और इनकी बात करते हैं नियुक्ति की कि इनकी नियुक्ति कौन करता है, तो इनकी नियुक्ति करते हैं मुख्यमंत्री। और इसका राइट आंसर होगा वर्तमान में है देवेंद्र भूषण गुप्ता, ये होगा इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न, राजस्थान के लोकायुक्त कौन है? सज्जन सिंह कोठारी, डीबी गुप्ता, भंवर सिंह गहलोत, अशोक गहलोत। तो वर्तमान में राजस्थान के लोकायुक्त है, इसका राइट आंसर होगा ए सज्जन सिंह कोठारी। बात करते हैं ऊर्जा मंत्री की, तो वर्तमान में राजस्थान के ऊर्जा मंत्री है बुलाकी दास कल्ला। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी को इसका फायदा मिल सके। अगला प्रश्न है, जो राजस्थान में अभी विधानसभा चल रही है वो पंद्रहवीं विधानसभा चल रही है, तो पंद्रहवीं विधानसभा में विपक्ष का नेता कौन है? तो पंद्रहवीं विधानसभा में विपक्ष का नेता पूछा गया है, हरेंद्र मिर्धा, गुलाबचंद कटारिया, नौरतमल जोशी और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा बी गुलाबचंद कटारिया। अगला प्रश्न आपके सामने, राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? सीपी जोशी, नौरतमल जोशी, डीबी गुप्ता, सचिन पायलट। तो इसका राइट आंसर होगा ए सीपी जोशी। अगला प्रश्न है, राजस्थान लोक सेवा आयोग RPSC Rajasthan public service commission के अध्यक्ष कौन है? प्रताप सिंह, नरेंद्र चौधरी, सतीश पूनिया और दीपक उप्रेती। राइट आंसर क्या होगा? लोक सेवा आयोग आरपीएससी के अध्यक्ष, तो इसका राइट आंसर है दीपक उप्रेती। बात करते हैं आरपीएससी की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी, यह महत्वपूर्ण है। तो आरपीएससी की स्थापना हुई थी 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना की गई। और जो इसके अध्यक्ष होते हैं इनकी नियुक्ति करता है राज्यपाल अनुच्छेद 316 के तहत। अगला प्रश्न आपके सामने, राजस्थान में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष कौन है? भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष कौन है? कांग्रेस के आपको पता होगा सचिन पायलट है। तो भाजपा के कौन है? सचिन पायलट, अर्जुन मेघवाल, सतीश पूनिया, मदन लाल सोनी। तो इसका राइट आंसर होगा सी सतीश पूनिया। अगला प्रश्न आपके सामने, ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री कौन है? मुकेश कुमार, सचिन पायलट, अर्जुन मेघवाल, अशोक गहलोत। ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री प्रश्न महत्वपूर्ण है क्योंकि हाल ही में ग्राम पंचायतों के चुनाव चल रहे हैं।
इसका राइट आंसर होगा आपके सामने बी सचिन पायलट। बात करते हैं पंचायती राज व्यवस्था की, तो पंचायती राज व्यवस्था है इसकी शुरुआत 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर जिले के बदनरी, जो बदनरी गांव है उस गांव से पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई थी। और पंचायती राज जो दिवस है वो मनाया जाता है 24 अप्रैल को। ये भी ध्यान रखना, पंचायती राज दिवस मनाया जाता है 24 अप्रैल को। अगला प्रश्न आपके सामने, राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री कौन है? रघु शर्मा, ममता भूपेश, रमेश मीणा और इनमें से कोई नहीं। तो राजस्थान के वर्तमान में चिकित्सा मंत्री कौन है? आपने सोच लिया होगा, इसका राइट आंसर है ए रघु शर्मा। अगला प्रश्न, राजस्थान में महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? ममता भूपेश, सुभाष गर्ग, कमला बेनीवाल, दीपक सिंह। महिला एवं बाल विकास मंत्री पूछा गया है तो इसका राइट आंसर है बी सुभाष गर्ग। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, राजस्थान के परिवहन मंत्री कौन है? रमेश मीणा, प्रताप सिंह खाचरियावास, अशोक गहलोत, कलराज मिश्र। अशोक गहलोत पता है आपको मुख्यमंत्री है राजस्थान के, कलराज मिश्रा राजस्थान के राज्यपाल है। तो इसका राइट आंसर होगा प्रताप सिंह खाचरियावास। प्रश्न आपको यह भी पूछा जाता है कि जो कलराज मिश्रा है वो राजस्थान के राज्यपाल बनने से पहले किस राज्य के राज्यपाल थे? तो इसका राइट आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न आपके सामने, राजस्थान के वित्त मंत्री कौन है? नहीं पता तो चलो हम बताते हैं आपको। अशोक गहलोत, सचिन पायलट, वैभव गहलोत, कल्याण सिंह। राइट आंसर होगा वित्त मंत्री है राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र, अशोक गहलोत, कल्याण सिंह, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जैसा कि आपको पता है कि अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री है, कल्याण सिंह राजस्थान के पूर्व पूर्वी राज्यपाल है और जो कलराज मिश्रा है वो वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल है। अगला प्रश्न आपके सामने, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री कौन है? हरेंद्र मिर्धा, अशोक गहलोत, रमेश पोखरियाल, भंवरलाल मेघवाल। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री, राइट आंसर होगा डी भंवरलाल मेघवाल। ये कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां थी। इसके अलावा हम वेरी वेरी मोस्ट प्रश्न आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, इनको आपको नोटबुक में लिखना है, तो जल्दी से अपनी नोटबुक, पेन और कॉपी उठा लीजिए और लिखना शुरू कर दीजिए। यदि नहीं लिखोगे तो एग्जाम देके जब वापस आओगे तब आके देख लेना ये वीडियो। यदि एक बार में याद नहीं कर पाते हो तो वीडियो को दोबारा जरूर देखना। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण, कांस्य पदक विजेता खिलाड़ी अपूर्वी चंदेला का संबंध किस जिले से है? अपूर्वी चंदेला का संबंध किस जिले से है? तो राइट आंसर क्या होगा? अलवर, जयपुर, धौलपुर, बाड़मेर। तो इसका राइट आंसर होगा बी जयपुर। जयपुर की अपूर्वी चंदेला ने 10 मीटर एयर राइफल में 21वें राष्ट्रमंडल खेलों और कई अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में पदक जीते। 18वें एशियाई खेलों में इसने कांस्य पदक भी जीता है। तो ये प्रश्न महत्वपूर्ण है, परीक्षा की दृष्टि से स्टार लगा लेना। अगला प्रश्न आपके सामने, हम वही प्रश्न आपके सामने ला रहे हैं। वैसे तो बहुत सारी किताबें हैं, कुछ लड़के ऐसे हैं जो बहुत सारी किताबें पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं, फिर भी उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। इसलिए हम यहाँ आपको स्मार्ट स्टडी कराने जा रहे हैं अपने चैनल पर। नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित महिला रूमा देवी का संबंध किस जिले से है? ये तो बहुत चर्चा में रही थी, आपको इसका उत्तर आना चाहिए यदि आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो। तो रूमा देवी का संबंध किस जिले से है? ऑप्शन है आपके सामने बाड़मेर, जयपुर, अलवर और राजसमंद। तो इसका राइट आंसर सोच लिया होगा आपने, तो राइट आंसर है इसका ए बाड़मेर। बात करते हैं रूमा देवी की। महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्यों के लिए नारी शक्ति पुरस्कार 2019 वे वुमेन इकोनॉमिक पुरस्कार 2019 से सम्मानित बाड़मेर की एक महिला है रूमा देवी। अगला प्रश्न आपके सामने है स्क्रीन पर। सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष, पता है आपको अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला। इन ओम बिरला का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? स्टार लगा लेना इस प्रश्न को। जयपुर, जोधपुर, कोटा बूंदी और अलवर। इसका राइट आंसर है कोटा बूंदी। कोटा बूंदी सांसद की सांसद जो कि सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष है, ये कोटा बूंदी से क्या है? सांसद है। अगला प्रश्न, महिला क्रिकेटर प्रिया पूनिया का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? ये भी महत्वपूर्ण है, क्यों? क्योंकि महिला क्रिकेटर जिन्हें हाल ही में क्या हुआ है, टी ट्वेंटी में चुना गया है, तो किस जिले की है ये प्रिया पूनिया? इसका राइट आंसर है आपके सामने सी, चूरू जिले की।
अगला प्रश्न आपके सामने, पैरा एथलीट सुंदर गुर्जर का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? सुंदर गुर्जर का संबंध जयपुर, अलवर, धौलपुर, करौली। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? राजस्थान के सुंदर गुर्जर व संदीप मान ने दुबई में आयोजित दसवीं जो फाजा अंतर्राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियन में सुंदर गुर्जर ने जेवेलियन थ्रो में और जो संदीप मान है उसने डिस्क थ्रो में स्वर्ण पदक जीता था। तो इनका संबंध है जो सुंदर गुर्जर है वो है करौली के, करौली जिले के देवलेन गांव के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न, इंग्लिश चैनल को तैरकर पार करने वाली गौरवी सिंघवी का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो गौरवी सिंघवी है, इनका संबंध, ये एक तैराक है, तो इसका संबंध किससे है? उदयपुर की तैराक गौरवी संघवी ने 6 फरवरी 2018 को 6 फरवरी 2018 को सबसे कम उम्र में अरब सागर से सैंतालीस किलोमीटर, कितने किलोमीटर? सैंतालीस किलोमीटर की दूरी तय करने का रिकॉर्ड बनाया। गौरवी ने मुंबई के जुहू बीच से गेटवे ऑफ इंडिया की ये दूरी 9 घंटे 22 मिनट और 35 सेकंड में पूरी की थी। और इनका संबंध है राजस्थान के उदयपुर जिले से। राइट आंसर ए होगा। अगला प्रश्न, जल्दी इसलिए करवा रहा हूँ नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा। के के बिरला फाउंडेशन द्वारा वर्ष 2018 का बिहारी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा बी मनीषा कुलश्रेष्ठ को। के का के के जो बिरला फाउंडेशन है इसके द्वारा मनीषा कुलश्रेष्ठ को 2018 का बिहारी पुरस्कार प्रदान किया गया। तो इसका आपको पता होना चाहिए। मैं और बता देता हूं आपको, के के बिरला फाउंडेशन ने 16 मई 2019 को राजस्थान की जो एक लेखिका है ये मनु मनीषा कुलश्रेष्ठ, ये कौन है? लेखिका है। इनको बिहारी पुरस्कार की विजेता घोषित किया गया। जयपुर की प्रसिद्ध लेखिका, कहाँ की है? जयपुर की है ये मनीषा कुलश्रेष्ठ को उनके हिंदी उपन्यास स्वप्नास, इनका उपन्यास का नाम है स्वप्न पास, इसके लिए इनको ये दिया गया था। अगला प्रश्न, तो दोस्तों ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे आपके लिए। Study exam academy के साथ बने रहिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि आपको डेली सुबह मॉर्निंग में छः बजे current affairs Rajasthan GK के महत्वपूर्ण प्रश्न डे में और जो कि ऑल एग्जाम के लिए आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। धन्यवाद दोस्तों।